और चलिए आज नालंदा की खास तस्वीरें तो आपको दिखाएंगे लेकिन बात वारांसी दौरे की प्रधान मंत्री के जो दौरा था उसे लेकर राजनीती काफी जादा गर्मा गई है। कॉंग्रेस एक तरफ तमान सवाल उठा रही है तो दूसरी तरफ जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो चीक चीक कर जवाब दे रही हैं कि प्रधान मंत्री के होसले कितने बुलंद हैं। कल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो काशी में मौजूद थे वहाँ उन्होंने क्या कुछ किया और विकास कारेों का कैसे जैजा लिया क्यूं कॉंग्रेस जो है वो बॉख लाई हुई है सब कुछ आपको दिखाते हैं इस रपोर्ट में। विपक्ष डड़ा देखना चाहता था। मर्थकों का यानि दोनों का जोश हाई नजर आया देखिए इन तस्वीरों को जो एक जहलक में साफ कर रही हैं कि इरादा जनता के अर्मानों के साथ उरने का था उरने का है और आगे भी काइम रहेगा तीसरी बार प्रधान मंत्री बनने के बाद काशी में मोदी का ये पहला दोरा है जहां उन्होंने अपनी जीत को लेकर सुनिये क्या कहा ये बहुत बड़ी विक्वित्तरी है बहुत बड़ा विजय है और बहुत बड़ा विश्मास है आपका ये विश्मास मेरी बहुत बड़ी पूझी है दशाश वमेद घाट पर पी-म ने गंगा आरती की पी-म रहते पांचमी बार गंगा आरती में शिर्कत की बाबा विश्वनाद धाम में पी-म ने विधिवत पूजा की इसके बाद स्टेडियम और खेल परिसर के निर्माण के लिए चल रहे काम का ओचक जाइजा लिया इतना ही नहीं किसान सम्मा निधी की सद्र में किष्ट जारी की इसके जरिये देश के 9 करोर 26 लाख लाभारती किसानों के खाते में 20 हजार करोर रुपे डाले गए और साफ कर दिया की किसानों महिलाओं और गरीबों के विकास से जुड़े काम भी होंगे और दुनिया भर में देश का नाम भी होगा पूरी तरह से ससक्त और सक्षम बने और मेरा तो सपना है कि दुनिया की हर डाइनिंग टेबल पर भारत का कोई न कोई खाज्यान या फुड़ प्रोडक्ट होना ही चाहिए बता दें कि प्रधान मंत्री मोदी के इस दोरे में यूपी की राजिपाल अनंदी बेन पटेल और मुख्य मंत्री योगी आदितेनाथ भी मौजूद रहे जो बताने के लिए काफी है कि यूपी में डबल एंजन की सरकार और तेजी से काम करेगी और आगे बढ़ेगी